आज हम बात करेंगे ऐसे इंसान की जिन्होंने देश को सबसे ऊपर रखा और अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी। सबसे ज़्यादा सेलिब्रेटेड हीरो हैं ये भारत के। अगर चर्चे होते हैं इनके तो सिर्फ दूसरों के लिए वीरगति को प्राप्त हो गए, शहीद हो गए सिर्फ तेईस साल की उम्र में, जिसमें हम करियर के बारे में सोचते हैं और अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचते हैं। उन्होंने देश के बारे में सोचा, गरीबों के लिए सोचा और फांसी पर चढ़ गए, सिर्फ और सिर्फ आज़ादी के लिए। इंकलाब जिंदाबाद। हम बात कर रहे हैं Bhagat Singh की। आज हम इनके जीवन परिचय के बारे में पढ़ेंगे। 27 सितंबर 1907, दोस्तों यह बात है आज से करीब 110 साल पहले की, जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा नहीं हुआ था। भारत और पाकिस्तान एक ही देश था जिसे अंग्रेज़ों ने गुलाम बनाया हुआ था। उस समय Bhagat Singh का जन्म 27 सितंबर 1907 को लायलपुर जिले के बंगा में हुआ था, जो कि इस टाइम अब पाकिस्तान में है। सिंह का आरंभिक जीवन। भगत का जन्म सिख परिवार में हुआ था। उनके जन्म के समय उनके पिता किशन सिंह जी जेल में थे। Bhagat Singh ने बचपन से ही अपने घर में देशभक्ति देखी थी। उनके चाचा अजीत सिंह जी थे और जो कि बहुत बड़े स्वतंत्रता सेनानी थे। उन्होंने भारतीय देशभक्ति एसोसिएशन भी बनाई थी। इसमें उनके साथ सैयद हैदर रजा थे। अजीत सिंह के खिलाफ 22 केस दर्ज थे, जिससे बचने के लिए उन्होंने ईरान जाना पड़ा। भगत के पिता ने उनका दाखिला दयानंद एंग्लो वैदिक हाई स्कूल में करा दिया था। Bhagat Singh जी का स्वतंत्रता की लड़ाई में योगदान। Bhagat Singh ने सबसे पहले नौजवान भारत सभा ज्वाइन की। जब इनके घर वालों ने उन्हें विश्वास दिला दिया कि वह अब उनकी शादी नहीं करेंगे, उसके बारे में नहीं सोचेंगे, तब Bhagat Singh जी अपने घर लाहौर लौट गए। वहाँ उन्होंने कीर्ति किसान पार्टी के लोगों से मेलजोल बढ़ाया और उनकी मैगजीन कीर्ति के लिए कार्य करने लगे। वे इसके द्वारा देश के नौजवानों को अपने संदेश पहुंचाते थे। भगत जी एक बहुत अच्छे लेखक भी थे, जो पंजाबी उर्दू पेपर के लिए लिखा करते थे। 1926 में नौजवान भारत सभा में Bhagat Singh को सेक्रेटरी बना दिया गया। इसके बाद 1928 में उन्होंने Hindustan socialist republican HSRA join कर ली, जो एक मौलिक पार्टी थी, चंद्रशेखर आज़ाद ने बनाया था। पूरी पार्टी के साथ मिलकर 30 अक्टूबर 1928 को वो भारत आए और उन्होंने साइमन कमीशन का विरोध किया, जिसमें उनके साथ लाला लाजपत राय भी थे। साइमन वापस जाओ का नारा लगाते हुए वे लोग लाहौर रेलवे स्टेशन पर ही खड़े रहे, जिसके बाद वह लाठीचार्ज हुआ और जिसमें लाला जी बुरी तरह से घायल हो गए और फिर लाला जी की उसमें मृत्यु हो गई। व्यक्तित्व। Bhagat Singh के व्यक्तित्व की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि ये एक अच्छे लेखक थे और एक अच्छे पत्रकार भी थे। वह उद्देश्यवादी लेखक थे। उनका एक ही उद्देश्य था, जनता को क्रांति के लिए तैयार करना। अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए वे अपने कार्यों को तीन भागों में बांटा करते थे। प्रथम, जनता के सीधे दिमाग पर हल्की चोट देकर उन्हें जगाना, दूसरे, जनता को जानकारी देना और तीसरा था उन जनता को प्रेरणा देना कि जो कुछ दूसरों ने किया वह तुम भी कर सकते हो। मीन्स जनता के अंदर एक क्रांति पैदा करना।
जी द्वारा दिए गए नारे, इंकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद का नाश हो, राख का हर एक कण मेरी गर्मी से गतिमान है, मैं एक ऐसा पागल हूँ जो जेल में भी आज़ाद है। जरूरी नहीं था कि क्रांति में अभिशप्त संघर्ष शामिल हो। यह बम और पिस्तौल का पंथ नहीं था। बम और पिस्तौल क्रांतिकारी नहीं लाते, क्रांति की तलवार विचारों के धार बढ़ाने वाले पत्थर पर रगड़ी जाती है। यह सब Bhagat Singh जी के नारे थे। इन नारों ने देश की जनता में बहुत क्रांति ला दी थी और सबने मिलकर स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया। सात अक्टूबर 1930 को अदालत के द्वारा अड़सठ पृष्ठों का निर्णय लिया गया था, जिसमें Bhagat Singh, सुखदेव और राजगुरु को फांसी की सज़ा और अन्य क्रांत क्रांतिकारियों को आजीवन कारावास की सज़ा सुनाई गई थी। दोस्तों, फांसी का दिन 24 मार्च 1931 की सुबह का समय रखा गया था, लेकिन जनता में आक्रोश भरा हुआ था, इसलिए अंग्रेजों ने उनको 23 मार्च 1931 को ही फांसी देने का फैसला लिया और फिर शाम को सात बजकर तैंतीस मिनट पर Bhagat Singh और उनके दोनों साथी सुखदेव और राजगुरु जी को फांसी दे दी गई थी।